सीयू भवन निर्माण को लेकर उदासीन रवैया अपनाए प्रदेश सरकार के खिलाफ अब एबीवीपी ने आंदोलन छेड़ने का निर्णय लिया है। सीयू के रूप में प्रदेश को मिली सौगात को भाजपा व कांग्रेस ने चुनावी बेला में भुनाने के लिए रखा है, लेकिन इसके भवन निर्माण की ओर किसी भी सरकार ने कोई काम नहीं किया। ये आरोप एबीवीपी जिला संयोजक अभिषेक कुमार ने प्रेस वार्ता में लगाए। इस दौरान एबीवीपी कार्यकर्ता रोहित और आरुषि भी मौजूद रहे। अभिषेक ने कहा कि भाजपा व कांग्रेस ने सीयू को राजनीति का अड्डा बनाकर रख दिया है। यही वजह है कि पिछले एक दशक में इसका निर्माण नहीं हो पाया है। एबीवीपी का कहना है कि सरकार स्पष्ट करे कि सीयू भवन बनाना है या नहीं, अन्यथा एबीवीपी उग्र आंदोलन शुरू करेगी। सीयू भवन निर्माण हेतु आंदोलनरत एबीवीपी ने रणनीति के तहत 21 अक्टूबर को सीयू के बीसी को मांग पत्र सौंपने, 22 से 28 अक्टूबर तक सोशल मीडिया पर अभियान चलाने और पर्चा वितरण करने सहित पंचायत प्रतिनिधियों को इस बारे जागरूक करने का निर्णय लिया है। 30 अक्टूबर को धर्मशाला में सांसद और विधायक के कार्यालय का घेराव करने, 2 नवंबर से हस्ताक्षर अभियान चलाने, 5 नवंबर को मूक प्रदर्शन और 10 नवंबर को जिला मुख्यालय में धरना प्रदर्शन का निर्णय लिया है।
विषय आप सभी के समक्ष ही है कि केंद्रीय विश्वविद्यालय का जो मुद्दा है, विद्यार्थी परिषद की कितने लंबे समय से मांग चल रही है, वो आप सभी के समक्ष ही है। तो विद्यार्थी परिषद अब अपने आंदोलन को बिल्कुल तेज़ करने जा रही है। अगर मैं बात करूँ अब अपने कल से ही कि विद्यार्थी परिषद चाहे वो धरने प्रदर्शन के द्वारा, चाहे वो भाजपा कार्यालय के घेराव, भाजपा के जो यहाँ पर नेतृत्व करने वाले जनप्रतिनिधि हैं, उनका घेराव करके विद्यार्थी परिषद अपना आंदोलन उग्र करने वाली है। क्योंकि विश्वविद्यालय का मुद्दा है वो आप सभी के समक्ष है, किस तरह से 2009 से लेकर 2020 तक अभी तक इस विश्वविद्यालय का कुछ निर्माण कार्य शुरू नहीं हो सका है, वो एक राजनीति का अड्डा बनकर ये विश्वविद्यालय नाम मात्र का रह चुका है। उसके लिए विद्यार्थी परिषद एक बड़ा आंदोलन करने वाली है, जो जल्द से जल्द जो विश्वविद्यालय का निर्माण हेतु वो आप सभी के समक्ष रहेगा। सरकारों से ऐसा है कि वो अपनी नाममात्र की राजनीति करने के लिए इसका श्रेय लेने की होड़ में रहती हैं, चाहे वो भाजपा की सरकार है, चाहे वो कांग्रेस की सरकार है। निरंतर आप देखते होंगे कि इस तरह से भाजपा हर दिन अपने कार्यालयों का उद्घाटन कर रही है, हर जगह अपने कार्यालय बना रही है, परंतु केंद्रीय विश्वविद्यालय के बारे में कहीं ना कहीं सरकार को सोचना चाहिए। वो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कब स्वर्णिम पल आएगा जिस दिन केंद्रीय विश्वविद्यालय का निर्माण ये सरकारें करेंगी। अपने कार्यालयों का उद्घाटन तो ये हर दिन कर रहे हैं, पर केंद्रीय विश्वविद्यालय के निर्माण हेतु गंभीरता कहीं ना कहीं सरकारों को लानी चाहिए, वरना विद्यार्थी परिषद अपने फैसले पर अड़िग है और जल्द से जल्द अपने इस फैसले को मनवाने के लिए लोकतांत्रिक लड़ाई लड़के विद्यार्थी परिषद अपने फैसले को जल्द से जल्द जल्द से जल्द धरातल पर लाएगी। जी स्थिति ऐसी है कि आपका कहना सही है कि पूर्व में जो कांग्रेस की सरकार है उन्होंने विश्वविद्यालय का निर्माण के लिए मुझे लगता है कहीं ना कहीं कुछ ना किया है। और अगर भाजपा की सरकार अभी जैसे वो इस कार्य को लेकर ऐसे कह रहे हैं कि नब्बे प्रतिशत इसका कार्य हो चुका है, अगर वह इस वर्ष में, इस आने वाले वर्ष में इस कार्य को जल्द से जल्द नहीं करती है तो विद्यार्थी परिषद जिस तरह से लोकतांत्रिक लड़ाई लड़के पिछली सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा था, वर्तमान की सरकार को भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
केंद्रीय मंत्री जो अनुराग ठाकुर जी हैं, मुझे नहीं लगता कि वो उनकी खुद की मानसिकता है कि आपको छात्रों की तरह किस तरह से पेश आना चाहिए। छात्र अगर अपनी मांग लेकर जाएगा तो वो एक अपने जनप्रतिनिधि के पास ही जाएगा कि केंद्रीय विश्वविद्यालय का निर्माण क्यों नहीं हो रहा है। परंतु उनकी खुद की मानसिकता मुझे नहीं लगता इस विश्वविद्यालय हेतु कैसी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा रोल उनका बनता था कि वह सेंटर में बैठे हुए हैं, अपने इस प्रदेश के लिए, इस विश्वविद्यालय के लिए कुछ कार्य उनको करना चाहिए था, परंतु कहीं ना कहीं वो इस केंद्रीय विश्वविद्यालय को लेकर गंभीर नहीं है। वो अपनी राजनीति चमकाने में ही हर नेता इस केंद्रीय विश्वविद्यालय के मुद्दे को लेकर लगा हुआ है, पर विद्यार्थी परिषद का बिल्कुल विरोध करता है और करता रहेगा और अपने आंदोलन को बिल्कुल तेज करेगा। जी, विश्वविद्यालय प्रशासन की अगर बात करें तो उनकी तरफ से भी यही कहा जाता है कि उनकी तरफ से कार्य हो चुका है और ये सरकार की गलती है, और सरकार कहती है कि विश्वविद्यालय की गलती है। कहीं ना कहीं इसमें ये राजनीति का शिकार दोनों तरफ से हो चुके हैं और मुझे लगता है कि एक डेलीगेशन, चाहे वो विद्यार्थी परिषद का हो, चाहे वो स्टूडेंट काउंसिल का हो, और एक सरकार का डेलीगेशन हो और एक विश्वविद्यालय का, अगर तीनों बैठ के अगर आमने सामने की चर्चा करेंगे और अपना मत रखेंगे तो कहीं ना कहीं ये बात की स्पष्टता आपके सामने आ जाएगी कि कौन गलत है और कौन सही है, कहाँ तक कार्य पहुँचा और कहाँ तक नहीं पहुँचा है।